Good morning to all of you. आज का हमारा टॉपिक है implementation of GST in India. Last video में हमने GST की Features को डिस्कस किया था, जिसमें, जिससे हमें पता चला था कि एक्चुअल में GST है क्या है। अब GST हमने जान लिया कि GST है क्या, तो अब उस GST को हमें इम्प्लीमेंट भी करना था। अब ऐसा तो था नहीं कि आपने बोल दिया, हमारी गवर्नमेंट ने बोल दिया कि GST लग लगा दो तो indirect tax बाकी सारे रिप्लेस होके इजीली GST लागू हो जाएगा। GST को लागू करने के लिए, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारी गवर्नमेंट को बहुत सारे स्टेप्स उठाने पड़े ताकि पुराना जो सिस्टम है उसको हमारा न्यू सिस्टम रिप्लेस कर पाए। आज उन्हीं स्टेप्स को क्या करने जा रहे हैं, हम डिस्कस करने जा रहे हैं। फर्स्ट है आपका अमेंडमेंट इन द Constitution. देखो, जितनी भी फिस्कल पावर्स होती हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में रिटर्न होती हैं कि कितनी आपकी स्टेट के पास रहेगी और कितनी सेंटर के पास रहेगी। जो हमारा पिछला indirect tax का सिस्टम था वहाँ पर क्या किया हुआ था, वहाँ पर बोला गया था कि जो एक्साइज duty है, जैसा हमने बात की थी, एक्साइज duty कौन लगाता था, आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट। तो क्या कहते थे कि एक्साइज duty की पावर जो है वो किसके पास है, आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। फिर हमने बात की थी कि अगर हम बात करें सेल्स टैक्स की, तो वो सेल्स टैक्स लगाने का राइट हमारा था स्टेट गवर्नमेंट के पास, यानी जो स्टेट गवर्नमेंट है वो लगाती थी आपका वैट। और अगर हम बात करें इंटर स्टेट सेल की, यानी जो सेंट्रल सेल्स टैक्स होता है, वहाँ पर लगाती तो थी आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट, बट उसको भी कलेक्ट करने का और उसकी इनकम किसकी होती थी, वो होती थी आपकी स्टेट की। फिर जो सर्विस टैक्स होता था वो पूरा का पूरा सेंटर रखती थी, यानी वहाँ पर क्या हुआ था, इस अकॉर्डिंग पार्टीशन हुआ हुआ था। लेकिन जो हमारा न्यू indirect tax का सिस्टम है, यानी जो GST का सिस्टम है, वो क्या कहता है, चाहे गुड्स हो चाहे सर्विस हो, दोनों में ही क्या है, ड्यूअल GST लगता है। CGST भी हम लगाते हैं, यानी सेंटर का हिस्सा भी होगा, और हम SGST भी लगाते हैं, यानी स्टेट का हिस्सा भी होगा। अगर हम इंटीग्रेटेड GST की भी बात करें तो वहाँ पर भी जो इनकम होती है, जो रिवेन्यू होती है, वो दोनों ही शेयर करते हैं, स्टेट एंड सेंटर। तो अब क्या करना था, इस टाइप की जो स्ट्रक्चर थी Constitution में लिखी हुई थी, और अब क्या करना था, हमें GST को इम्प्लीमेंट करना था, यानी दोनों को ही बराबर पावर देनी थी। तो यानी तो क्या करना पड़ेगा, इस Constitution में हमें अमेंडमेंट करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। जो GST में को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो अमेंडमेंट की गई थी वो की गई थी Constitution and first amendment act यानी Constitution एक्ट 2016 के अंदर की गई थी। और जो ये अमेंडमेंट थी ये वन हंड्रेड एंड फर्स्ट अमेंडमेंट थी जो Constitution में की गई, जिसके थ्रू क्या किया गया, जो पावर सेंटर स्टेट में पहले जिस तरीके से बटी हुई थी उसको चेंज करके उस तरीके से बांटा गया जो कि रिक्वायर था for the implementation of GST. यानी हमने क्या किया, अमेंडमेंट की Constitution में ताकि क्या कर सकें, स्टेट एंड सेंटर दोनों को पावर दे सके टैक्स लगाने की भी और कलेक्ट करने की भी। ये अमेंडमेंट की गई थ्रू दिस एक्ट और इसका हुआ क्या रिजल्ट, हमारा न्यू आर्टिकल आया आर्टिकल 246, जिसने क्या किया, सेंटर और स्टेट दोनों को ही एम्पावर किया टैक्स लगाने के लिए भी और उसको कलेक्ट करने के लिए भी। यानी फर्स्ट काम जो इम्प्लीमेंटेशन करवाने के लिए GST का इंडिया में किया गया वो किया गया अमेंडमेंट इन द Constitution. जो ये अमेंडमेंट Constitution में की गई थी ये 2016 में हमने बोला की गई थी। जब ये अमेंडमेंट की गई तो क्या बना होगा, सबसे पहले एक बिल पास, एक बिल बना होगा, यानी जिसमें सारी अमेंडमेंट्स लिखी जाती हैं एक्ट बनने से पहले, वो क्या होता है, एक बिल होता है। फिर उस बिल को क्या किया गया होगा, राज्यसभा एंड लोकसभा यानी अपर हाउस और लोअर हाउस दोनों में ही उसको पास किया गया होगा। फिर आपकी प्रेसिडेंट की परमिशन मिली होगी, तब जाके वो क्या बना होगा, एक्ट बना होगा। जो ये पास होने के बाद जो एक्ट बना था फाइनली वो बना था 1 जुलाई 2017 को GST हमारा इम्प्लीमेंट हुआ था। लेकिन बाकी सब जगह हो गया था, जम्मू एंड कश्मीर में नहीं हो पाया था उस टाइम, GST का लॉ वहाँ पर नहीं पास हुआ था। तो वहाँ पे क्या किया गया, फिर 7 जुलाई 2017 यानी एक वीक बाद जो आपका GST है वो जम्मू एंड कश्मीर में अप्लाई हुआ। Constitution में अमेंडमेंट करने के बाद जो सेकंड काम किया गया ताकि GST को इम्प्लीमेंट करवाया जा सके वो किया गया, एक्ट्स बनाए गए, यानी कानूनी तौर पर legislative framework तैयार किया गया जिनको फॉलो करेगा हमारा GST. यानी GST लगाते हुए जो रूल्स फॉलो होंगे, जो लॉ फॉलो होगा, उसके लिए रूल्स लेजिस्लेशन बनाए गए। कौन कौन से लेजिस्लेशन बनाए गए, मेनली 5 एक्ट थे जो बनाए गए। CGST एक्ट यानी central GST act, UTGST act यानी यूनियन टेरिटरी के ऊपर जो लागू होगा, S G S T act जो आपका इम्प्लीमेंट होगा स्टेट GST पे। इसके बाद GST compensation to states act and finally जो एक एक्ट बनाया गया वो था आईजीएसटी यानी इंटीग्रेटेड GST पर जो एप्लीकेबल होगा। जितनी भी inter state intra state sales purchase supply होती है वो सारी की सारी इन फाइव एक्ट के अंदर डाल दी गई कि जो भी यूनियन टेरिटरी से रिलेटेड होगी वो यूटीजीएसटी में जाएगी, जो आपकी सेंट्रल लेवल पर जो इंट्रा स्टेट होगी वहाँ पर सी GST और S G S T act apply होगा, जो आपकी इंटर स्टेट होगी वहाँ पर आई GST अप्लाई होगा, और जो कंपनसेशन से रिलेटेड जितना भी मटेरियल लिखा है वो आपका GST compensation to state act में लिखा है। ये जितने भी एक्ट हैं इसमें जो आपका एस GST है वहाँ पर तो ये, ये तो बनाया था आपकी स्टेट गवर्नमेंट ने, यहाँ पर तो स्टेट गवर्नमेंट की अथॉरिटी है, और बाकी ये सारा C G S T, U T G S T, I G S T और ये एक्ट इन सब पर है, इन सबको इनएक्ट किया था हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट। और इन सारे एक्ट में भी जो सबसे मेन एक्ट है वो है आपका GST act two thousand, C G S T act two thousand seventeen. बाकी सारे क्या हैं ये लगा लो कॉपी पेस्ट हैं, इसमें हैं जो सबसे मेन लेजिस्लेशन बनाए गए हैं। अब ये सोचो कि जो ये C G C G S T act है ये एक बनेगा या फिर ट्वेंटी नाइन प्लस हमारे नाइन बनेगा। देखो ट्वेंटी नाइन हमारे पास स्टेट्स हैं और नाइन हमारे पास यूनियन टेरिटरीज हैं। नहीं, अब तो ये ट्वेंटी एट हो गई हैं। ट्वेंटी एट स्टेट्स हैं और नाइन यूनियन टेरिटरीज हैं। लेकिन क्योंकि ये सी जी एस टी एक्ट क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है और हमारी सेंट्रल लेवल पर एक ही गवर्नमेंट होती है, तो सी जी एस टी एक्ट बनता है एक, जो कि पूरे इंडिया पर एप्लीकेबल होता है। जो आपका S G S T act है वो क्या बनाएगी, वो हर जो स्टेट है वो अपना अलग बनाती है, सब स्टेट्स का सेपरेट बनता है, यानी ट्वेंटी एट बनेंगे। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, दिल्ली और पुडुचेरी ये दोनों क्या हैं, वैसे तो यूनियन टेरिटरीज़ हैं तो हिसाब से ये U T G S T act के अंदर जानी चाहिए थी, लेकिन क्योंकि क्या है जो आपका दिल्ली है और जो पुडुचेरी है दोनों की अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली है जैसे कि स्टेट की होती है। वैसे तो देखो ये दोनों यूनियन टेरिटरी हैं, बट जब हम बात करेंगे GST की तो GST के पर्पज़ से हम दिल्ली और पुडुचेरी को भी एज अ स्टेट ट्रीट करते हैं, ना कि यूनियन टेरिटरी। यानी जो जब उनके अंदर कोई सेल होगी तो आप वहाँ पर ऐसे ट्रीट करोगे जैसे किसी स्टेट में हुई है, ना कि एज अ यूनियन टेरिटरी। यानी Total thirty S G S T act जो हैं हमारी कंट्री में बनते हैं। बाकी जो हमारी सेवन यूनियन टेरिटरीज बन, बच गई वो आपकी जाएंगी U T G S T act के अंदर। तो ये सारे एक्ट बनाए गए GST को इंडिया में इम्प्लीमेंट करने के लिए। थर्ड स्टेप जो GST को इंडिया में अच्छे से इम्प्लीमेंट करने के लिए उठाया गया वो थी आपकी GSTC, यानी goods and services council. जियो जो ये GST council बनाई गई थी इसका पर्पस था हार्मोनाइजेशन लाना, यानी अनुरूप एक जैसा बनाना किसको, जो आपके स्टेट लेवल पर है, सेंटर है और जो आपकी स्टेट है उनके बीच में डिफरेंट जो GST को लेके जो राय है, जो उनके कंक्लूजन्स हैं, उनको एक करना। जो ये GST council बनाई गई थी इसमें क्या किया गया था, जो चेयरपर्सन बनाया गया यानी जो उसकी सबसे मेन पर्सन होगा वो होगा आपका फाइनेंस मिनिस्टर, यानी एट प्रेजेंट बोले तो निर्मला सीतारमन। फिर इसका वाइस प्रेसिडेंट होगा जो भी आपके मिनिस्टर्स हैं डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट के, उनमें से इलेक्ट किया जाता है किसको, वाइस चेयरमैन को। मेंबर्स होंगे इसके जो भी फाइनेंस से रिलेटेड मेंबर्स हैं स्टेट्स के वो, और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस उनके जो पर्सन है वो क्या बनेंगे, इस काउंसिल के मेंबर बनेंगे। जब भी कोई मीटिंग होगी यहाँ पर तो उसकी जो कोरम होगी वो क्या होगी, वन बाय हाफ। कोरम का मतलब क्या होता है कि जितने टोटल पर्सन हैं उनमें से कितने मेंबर कम से कम प्रेजेंट होने चाहिए। देखो नोटिस तो मीटिंग का सबको जाता है, बट ज़रूरी नहीं है मीटिंग बुलाई गई है तो सबके सब आएंगे। तो कोरम का मतलब होता है कि कितने परसेंट मेंबर का होना ज़रूरी है मीटिंग में, अगर उतने मेंबर नहीं होते हैं तो उस मीटिंग को पोस्टपोन करना पड़ता है। तो कोरम यहाँ पर फिफ्टी परसेंट है, वन बाय टू है कि जितने टोटल मेंबर्स हैं उसमें से कम से कम फिफ्टी परसेंट मेंबर प्रेजेंट होने चाहिए किसी भी मीटिंग में कोई डिसीजन पर पहुंचने के लिए। जो यहाँ पर इस काउंसिल में डिसीज़न लिया जाएगा वो ऑलवेज सेवेंटी फाइव परसेंट मेजोरिटी से लिया जाएगा, यानी कोरम के जितने परसेंट प्रेजेंट होंगे उनमें से अगर सेवेंटी फाइव परसेंट किसी बात पे एग्री करते हैं तो वो डिसीज़न फाइनल होगा। जब डिसीज़न लिया जा रहा होगा तो जो वेटेज होगी यानी वन थर्ड वेटेज तो दी जाएगी सेंटर को, यानी टोटल में से वन थर्ड वोट तो होंगे सेंटर गवर्नमेंट के और टू थर्ड होंगे आपके सारी स्टेट गवर्नमेंट के, और इनका काम होगा हार्मोनाइजेशन लाने का। इसमें होता क्या है, इसमें जो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर है और जो स्टेट गवर्नमेंट के जो मिनिस्टर चुने गए हैं, यानी जो आपका चेयरपर्सन है और वाइस चेयरपर्सन है, वो क्या करते हैं, डिफरेंट डिसीजंस लेते हैं कि कितनी एग्जम्पशन लिमिट रखनी है, कि कितनी आपने थ्रेशोल्ड लिमिट रखनी है, किसको GST का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी होना चाहिए, क्या-क्या रेट्स होंगी, किस प्रोडक्ट को आपको GST के अंडर रखना है, किस प्रोडक्ट को बाहर रखना है। और जितने भी आपके स्टेट्स के रिवेन्यू मिनिस्टर्स होते हैं, जो आपके स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वो सब क्या करते हैं, इन लोगों को गाइड अपनी तरफ से सलाह देने का काम करते हैं, एडवाइजरी सर्विस प्रोवाइड करते हैं कि क्या हो, क्या हो सकता है। और उनके एडवाइजरी के बेस पे और अपनी नॉलेज के बेस पे जो आपके चेयरपर्सन है और वाइस चेयरपर्सन है, वाइस प्रेसिडेंट है, वो डिसाइड, प्रेसिडेंट नहीं, वाइस चेयरपर्सन है, वो लोग डिसाइड करते हैं कि एक्चुअल में क्या फाइनल होगा। तो ये सब भी बनाया गया, एक प्रॉपर काउंसिल बनाई गई ताकि ना जो भी GST को इम्प्लीमेंट करते हुए डिसीजन लेने पड़ेंगे टैक्स की रेट्स या थ्रेशोल्ड लिमिट वगैरह से रिलेटेड, वो सारे इजीली फाइनल हो सकें। बहुत सारे मैटर्स होते हैं जिसमें जो ये आपकी GST council है ये डिसीज़न लेती है। कौन कौन सा, पहला डिसीज़न कि कौन कौन से टैक्स को सबज्यूम्ड करना है, यानी इंक्लूड कर देना है किस टैक्स के अंदर। हमने बात की थी कि बहुत सारे टैक्स हैं जो सी GST के अंदर और कुछ हैं जो एस GST के अंदर सबज्यूम्ड हो गए हैं, यानी उनके, उनमें मिक्स हो गए हैं, अलग से नहीं लगाए जाते, वो लगा दिए, इसका मतलब वो लग गए। तो जो टैक्स सबज्यूम्ड कौन कौन से GST के अंदर होंगे ये डिसाइड करने का राइट है आपकी GST council को। दूसरा, एग्जम्पशन फ्रॉम GST कि किन किन प्रोडक्ट्स पे, किन गुड्स पे और सर्विसेज पे GST नहीं लगेगा, वो GST से बाहर रहेंगी, ये डिसाइड करने का राइट भी आपकी काउंसिल के पास है। Third, effective date of imposing GST on petroleum product. हमने पहले बात की थी कि पांच टाइप के प्रोडक्ट, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स थे जिनके ऊपर क्या है, डीजल वगैरह, जिन पर अभी तक नहीं बताया गया है कि, कि कब किस डेट से उनके ऊपर अप्लाई होगा, यानी आज भी इनके ऊपर पुराना सिस्टम लगता है, GST लॉ अप्लाई नहीं होता। तो ये डिसाइड करने का राइट कि किस दिन से उनके ऊपर GST लगना स्टार्ट हो जाएगा, ये भी है आपकी GST council के पास। नेक्स्ट है मॉडल GST लॉ प्रिंसिपल्स, यानी जो मेन प्रिंसिपल्स हैं उनके रिगार्डिंग, यानी जैसे आई GST है, हम बोलते हैं कि उसमें सेंटर और स्टेट दोनों हिस्सा करेगा, दोनों का हिस्सा होगा, तो किसका कितना हिस्सा होगा वो डिसाइड करेगी आपकी काउंसिल। यानी जो मेन प्रिंसिपल जो गवर्न करेंगे किसी भी चीज़ को, वो भी आपके हाथ में होते हैं GST council को। इसके बाद जो हमने थ्रेशोल्ड लिमिट डिस्कस की थी GST रजिस्ट्रेशन की 40 लाख गुड्स के लिए अलग अलग टाइप की 40 लाख 20 लाख, वो थ्रेशोल्ड लिमिट डिसाइड करने का राइट कि किस गुड्स के ऊपर किस स्टेट में कितनी लिमिट से ऊपर अगर आपकी टर्नओवर है तो आपको GST के अंदर रजिस्टर करवाना पड़ेगा, वो भी राइट होता है आपकी gst council के पास। GST की रेट्स कौन कौन सी एप्लीकेबल होंगी ये भी डिसाइड करेगी आपकी council. Special rates, special rates कौन सी, जब भी कोई क्या है नेचुरल कैलमिटी आई है, कोई डिज़ास्टर आया है, उस टाइम क्या है गवर्नमेंट कई बार रेट्स चेंज कर सकती है कि इस जगह पे इतने टाइम के लिए पुरानी रेट ना एप्लीकेबल होके ये रेट लगाई जाएगी, तो इस टाइप की कोई स्पेशल रेट डिसाइड करने का राइट भी होता है आपकी gst council के पास। कोई स्पेशल प्रोविज़न बनाना है किसी स्टेट से रिलेटेड, जैसे अगर जम्मू कश्मीर से या हिमाचल प्रदेश से जो भी बैकवर्ड स्टेट्स हैं उनसे रिलेटेड, उसका राइट भी होगा इसके पास। GST के रिगार्डिंग रूल्स बनाना, यानी कैसे टैक्स को पे किया जाएगा, कैसे इनवॉइस भरे जाएंगे, कैसे रिटर्न्स फाइल होंगी, कैसे रिफंड मिलेगा, इन सब से रिलेटेड भी डिसीजन लेने का राइट है आपकी gst council के पास। ये सारे राइट्स थे मेनली जो आपकी gst council के पास होते हैं, जो gst council आपकी ले सकती है for the successful implementation of GST. Next है जो फोर्थ काम करेगी, पहले अमेंडमेंट की, फिर एक्ट्स लेजिस्लेशन बनाए, थर्ड उन्होंने काउंसिल बनाई, फोर्थ है रीडिफाइन करेगी, redefine the role of CBEC यानी central board of excise and custom. देखो ये एक्साइज duty custom duty से रिलेटेड एक क्या था, बोर्ड था जो इससे रिलेटेड डिसीजन लेता था। उन्होंने क्या किया, अब देखो अब इस एक्साइज duty और custom duty को ख़त्म करके हमें क्या करना है, नया indirect tax सिस्टम लेके आना है। तो क्या करना पड़ेगा, जो बोर्ड ने जो पहले रूल बनाए होंगे, जो बोर्ड बना हुआ है उसको भी आपको रीफ्रेम करना पड़ेगा। तो क्या किया गया, एक नया बोर्ड बनाया गया, central board of indirect taxes यानी CBIC बनाया गया, इसको रिप्लेस करके और उसके रोल को रीडिफाइन किया गया ताकि क्या कर सके, जो भी चैलेंजेस आएंगे Implementation में उन्हें एडवांस में क्या कर सके, उनके बारे में आपकी CBEC prepare हो सके और जो रूल्स हैं अकॉर्डिंगली बनाए जा सके। नेक्स्ट काम जो किया गया GST को अच्छे से इम्प्लीमेंट करवाने के लिए वो था आपका GSTN यानी GST network, goods and services network. देखो आपको क्या करना है, पोर्टल के थ्रू GST में रजिस्टर भी करना है, रिटर्न्स भी फाइल करनी है। तो ये सारा काम करने के लिए कोई ऑर्गेनाइजेशन तो होनी चाहिए, कोई कुछ कोई तो होना चाहिए जो सारे पोर्टल को मैनेज करेगा, सारे काम करेगा। तो उसी के लिए क्या बनाया गया, ये GST network बनाया गया। जो ये GST network है ये सेक्शन 25 के अंदर बनाया गया।
और ये जो GST network है ये क्या है, एक non profit non government private company है जो कि क्या करती है, सेटअप प्रोवाइड करती है। ये क्या है, एक नॉन गवर्नमेंट प्राइवेट कंपनी है जो मेनली सेटअप प्रोवाइड करती है किसके लिए, आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करवाने के लिए, सिस्टम प्रोवाइड करवाने के लिए, सर्विसेज प्रोवाइड करवाने के लिए। किसको, सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को, टैक्स पेयर को, या जो भी कोई GST से जुड़ा हुआ है स्टेक होल्डर, जिसको भी GST से बेनिफिट होता है या किसी तरीके से जुड़ा हुआ है, उन सबको एक प्रॉपर सिस्टम प्रोवाइड करने के लिए, यानी एक टाइप से आप कह सकते हो GST के पोर्टल को मैनेज करने के लिए, उसको बनाने के लिए क्या किया गया है, GST network को बनाया गया है। जो GST network है वो सपोर्ट करता है किसको, आपकी गवर्नमेंट, टैक्स पेयर और जितने भी और स्टेक होल्डर हैं उनके लिए बनाया गया है, ताकि उन्हें क्या प्रोवाइड किया जा सके, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जा सके, सिस्टम प्रोवाइड किया जा सके, सर्विसेज प्रोवाइड की जा सके, ताकि आपका क्या हो, GST का Implementation अच्छे से हो और उसका एडमिनिस्ट्रेशन भी अच्छे से हो सके। तो उसके लिए क्या किया गया, प्रॉपर GST का नेटवर्क बनाया गया। जो GST का नेटवर्क है वो अपनी सारी सर्विसेज देता है थ्रू GST portal. GST portal पर ही सारा, क्योंकि GST का सारा काम ऑनलाइन होता है तो सारा पोर्टल के थ्रू ही होता है। GST पोर्टल पर किया जा सकता है। रजिस्ट्रेशन का काम होगा तो वो भी GST के पोर्टल पर होगा। इसके साथ पेमेंट मैनेजमेंट का काम भी वहीं पर होगा, रिटर्न फाइलिंग का, जो भी रिटर्न्स फाइल की जाएंगी, टैक्स पेयर जो भी होंगे उनको मैनेज करने का काम कि वो सही से सब कुछ कर रहे हैं, पे कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो भी यहीं पर होगा। इसके साथ साथ आपके टैक्स अथॉरिटीज़ के अकाउंट को मैनेज करना, उनकी लेज़र बनाना यानी लेज़र मैनेजमेंट, ट्रेनिंग प्रोवाइड करना एम्प्लॉयज़ को जो भी इससे जुड़े हुए हैं स्टेक होल्डर, इसके साथ साथ रिसर्च वगैरह का काम करना, यानी सारे काम जो भी हैं वो पोर्टल के थ्रू होते हैं। और GST network का काम है इस पोर्टल को मैनेज करना, यानी GST network को क्रिएट किया गया, जोड़ा गया लोगों को आपस में, ताकि वो क्या कर सके, GST को अच्छे से इम्प्लीमेंट कर सके। यानी GST को प्रॉपर इम्प्लीमेंट करवाने के लिए किया गया क्या-क्या, आपके Constitution में अमेंडमेंट, दूसरा लेजिस्लेशन बनाए गए, तीसरा GST की काउंसिल बनाई गई, चौथा CBEC के रोल को रीडिफाइन किया गया, एंड लास्टली GST का नेटवर्क बनाया गया ताकि प्रॉपरली आपके इंडिया में GST को इम्प्लीमेंट किया जा सके। I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। स्टिल अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो और पर्सनली भी पूछ सकते हो। Thank you.